अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। बच्चों, हम सब जानते हैं कि जब सुबह सूरज तुलू होता है तो दिन निकलना शुरू होता है। जैसे जैसे सूरज तुलू होने लगता है, वक्त आगे बढ़ने लगता है। सुबह के बाद दोपहर होती है। दोपहर में सूरज बिल्कुल हमारे सरों पर आ जाता है और धूप तेज़ होती है। दोपहर के बाद आहिस्ता आहिस्ता सूरज शाम के वक्त गुरूब होने लगता है। जब सूरज पूरी तरीके से गुरूब हो जाता है, उस वक्त आसमान में अंधेरा हो जाता है और हम कहते हैं कि रात हो गई। Din Aur Raat का ये सिलसिला हम रोज़ाना देखते हैं। बच्चों, आज हम हमारी दरसी किताब का एक सबक Din Aur Raat इसके बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे।